असत्य पर सत्य की विजय का संदेश देने वाले विजया दश्मी पर्व के अउसर पर जहां दशानन के दहन की तैयारियां होती हैं, वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश के ओद्योगिक शहर कानपुर में रावन की पूजा की जाती है। रावन का ये मंदिर शिवाले के पास छिन्यमस्थिका के द्वारपाल के रूप में इस्थापी था है। इस मंदिर की इस्थापना सन 1868 में की गई थी। तब से निरंतर दशेरे के दिन रावन की पूजा अर्चना की जाती है। दशेरे के दिन सुबह लगभग 9 बजे मंदिर के पट खुलते हैं। साफ सफाई के बाद रावन का फूल मालाओं से श्रंगार किया जाता है। फिर रावन की आर्थी की जाती है। इस अफसर पर भारी तादात में भक्तिजन मौजूद रहते हैं। लोगों की ऐसी मानिता है कि दशेरे के दिन रावन के दर्शन करने से ज्यान, बल और बुद्धी में ब्रद्धी होती है। साथ ही सभी मनों कामनाय पूर्ण होती है। दशेरे के ही दिन शाम को आरती होने के बाद मंदिर के पट अगले दशेरे तक के लिए बंद कर दिये जाते है। इस मंदिर की इस्थापना के पीछे कारण था कि रावन प्रकार्ण पंडित होने के साथ शिव का परमभक्त था। इसलिए शक्ति के प्रहरी के रोप में का झाल